I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in.
नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। और आज हम CBSE class twelfth का मैथ्स का चैप्टर पढ़ेंगे Matrices, और सॉल्व करने वाले हैं miscellaneous exercise on chapter number three, that is our matrices. ठीक है, तो आज इस वीडियो के अंदर हमारी Miscellaneous Exercise पूरी खत्म हो जाएगी। उसके बाद हम एक्सरसाइज 1.4 और जो फर्स्ट चैप्टर की Miscellaneous Exercise बची है वो करेंगे, और साथ ही में हम क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट को भी चालू कर देंगे, ठीक है, ताकि आपका नुकसान ना हो। तो क्वेश्चन नंबर 11 है miscellaneous exercise on chapter number 3, that is matrix का। Find the matrix X so that X into में this is equals to this. आपको यहाँ पे एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू फाइंड करनी है और आपको गिवन है कि एक्स जो मैट्रिक्स है जब इस मैट्रिक्स से इंटू करेगा तब ये वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं, सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, टू फाइंड, यहाँ पे आपको जो मैट्रिक्स एक्स है वो आपको फाइंड करना है, ठीक है। ये जो एक्स दिखाई दे रहा है ना, ये आपको फाइंड करना है। और आपको क्या गिवन है, आपको गिवन है एक्स इंटू में 1 2 3 4 5 6। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे दो क्या है हमारे पास रो है और यहाँ पे कितने कॉलम है, 3 क्या है कॉलम है, यानी कि 2 इंटू में 3 क्या हो गया, इसका ऑर्डर हो गया। इज इक्वल्स टू, अब हमारे पास ये जो मैट्रिक्स गिवन है ये कब आएगा, जब x इंटू करेगा इस मैट्रिक्स को, ठीक है। क्या आएगा आपके पास, minus seven, minus eight, minus nine, two, four और सिक्स। यहाँ पे भी आप देख सकते हो दो क्या है हमारे पास रो है और हमारे पास क्या है तीन, यहाँ पे क्या है हमारे पास कॉलम है, यानी कि टू इंटू में थ्री क्या है इसका ऑर्डर है, ठीक है। ओके, ये बात समझ में आ गई। अब देखो, अब यहाँ से हमें पता करना पड़ेगा कि यहाँ पे x का क्या ऑर्डर रहेगा, तभी हम यहाँ पे वैल्यूज फाइंड करेंगे एक एक एलिमेंट की जो x मैट्रिक्स है उसके अंदर प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। जैसे जब हमें पता चलेगा कि x का क्या ऑर्डर है तो हम उसके हर एक एक एलिमेंट की वैल्यू पता करेंगे, उनको कोई भी अल्फ़ाबेट जो होती है हमारे उसकी वैल्यू मानकर उसको अज्यूम करके कि यहाँ पे कोई भी एक वैल्यू आएगी उसको हम फाइंड आउट करने वाले हैं। तो देखो यहाँ पे सबसे बड़ा हिंट आपको क्वेश्चन में ये प्रोवाइडेड है, ये आपको सोचना पड़ता है। तो देखो यहाँ पे क्या गिवन है कि जब x इसको इंटू करेगा तब आपके पास टू इंटू में थ्री ऑर्डर आएगा। अब यहाँ पे हमें x का ऑर्डर पता नहीं है, ठीक है, लेकिन देखो यहाँ पे जो x है इसका ऑर्डर तो आपको नहीं पता, लेकिन इसका इंटू जो इसके साथ कर रहा है उसका ऑर्डर पता है आपको। देखो मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी मैट्रिक्स इंटू करते हैं, यानी कि अगर ए इंटू में बी हो रहा है और इसका ऑर्डर है बी इंटू में सी, और इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर है आपके पास सी इंटू में डी। सबसे पहली बात तो इन दोनों को तभी इंटू कर सकते हो जब ये जिससे खत्म हो रहा है ये उसी से शुरू होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ये टू से शुरू हो रहा है, अगर ये वाला जो होगा इसका एंडिंग वाला जो ऑर्डर का जो एक एलिमेंट नंबर होगा अगर वो टू होगा तब ये इसे मल्टीप्लाई कर सकता है, और यहाँ पे गिवन है ये मल्टीप्लाई करेगा तभी ये आंसर आएगा। यानी कि जो एक्स के अंदर ऑर्डर आने वाला है उसका लास्ट वाला नंबर तो हमें पता चल गया टू है। क्यों है टू, क्योंकि यहाँ पे जब टू होगा तभी यहाँ पे जब टू होने की वजह से ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है, ये पता चल गया। अब जब इनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तब ये दोनों हो जाते हैं कैंसिल, और ऑर्डर जो आता है एक नए मैट्रिक्स का वो होता है बी इंटू में डी।
आता है ये। अब यहाँ पे गिवन है कि जब x का जो ऑर्डर है ये मल्टीप्लाई कर रहा है इसके ऑर्डर से, यानी कि टू इंटू में थ्री से, तब आपके पास टू इंटू में थ्री आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आपके पास, यहाँ पे आपके पास टू और टू कैंसिल हो जाएंगे और जो ऑर्डर आ रहा है वो क्या आ रहा है, यहाँ पे डैश इंटू में थ्री आएगा। हमें ये पता है क्यों, क्योंकि ये टू और टू कैंसिल हो जाते हैं, जैसे यहाँ सी और सी कैंसिल हो गए और बी और डी क्या आएगा, ऑर्डर आएगा। तो डी तो हमें यहाँ पे पता चल गया थ्री, अब बी क्या आएगा, बी यहाँ पे जो फर्स्ट एलिमेंट होता है और वो यहाँ का फर्स्ट एलिमेंट होगा, तो यहाँ का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, टू है, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा, टू आएगा, यानी कि टू इंटू में टू जब ऑर्डर होगा एक्स का, तब यहाँ टू और टू कैंसिल हो जाएगा और टू इंटू में थ्री हमारे पास नया ऑर्डर आ रहा है, यानी कि जो एक्स का ऑर्डर है वो क्या होगा, टू इंटू में टू होगा। तो यहाँ लिख देते हैं, so X will be a two into two matrix. जो हमारा x है वो टू इंटू में टू मैट्रिक्स है, यानी कि जो x है उसका ऑर्डर है टू इंटू में टू, यानी कि दो यहाँ पे रो प्रेजेंट है और दो क्या है, कॉलम है, ठीक है। तो हम मान लेंगे let x is equals to, अब टू इंटू में टू है, यानी कि दो हमारे पास रो आएंगे और दो कॉलम आएंगी, टू इंटू में टू ऑर्डर है। यहाँ पे मैंने लिख दिया कि U, W, V और X क्या होंगे, ये जो हमारा मैट्रिक्स X है उसके एलिमेंट्स होंगे। देख सकते हो आप यहाँ पे दो तो हमने रो बना दी और दो क्या बना दिए, कॉलम बना दिए, तो टू इंटू में टू ऑर्डर हो गया। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे U, W, V और आपको X की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, उसके बाद आपको इनकी वैल्यूज यहाँ सब्सटीट्यूट करनी है और आपके पास X मैट्रिक्स की वैल्यू आ जाएगी जो यहाँ पे आपको फाइंड करनी है, ठीक है। तो अब जो गिवन है वो हम आगे आगे करते जाएंगे। यहाँ पे X इंटू में दिस करना है तो हम करेंगे X की वैल्यू की जगह ये लिखोगे, तो X की वैल्यू की जगह आएगा U, W, V और X इंटू में आपको क्या करना है, इंटू में ये करना है, यानी कि one two three four five और सिक्स, और जब इनको आपस में इंटू करोगे तब ये किसके इक्वल आएगा, तब ये आएगा minus seven minus eight minus nine two four और सिक्स के इक्वल, ठीक है। इसको आगे आगे सॉल्व करते हैं, हमारे पास इक्वेशंस फॉर्म हो जाएंगी। यहाँ पे खींच लो एक हॉरिजॉन्टल लाइन और यहाँ पे खींच लो वर्टिकल लाइन, ठीक है। इसको आगे सॉल्व करते हैं तो आपके पास ये हो जाएगा u प्लस में फोर डब्ल्यू और उसके बाद यहाँ पे आएगा टू यू प्लस में फाइव डब्ल्यू, यहाँ पे आएगा थ्री यू प्लस में सिक्स डब्ल्यू और यहाँ पे आएगा v प्लस में फोर एक्स, यहाँ पे आएगा टू वी प्लस में फाइव एक्स, यहाँ पे आएगा थ्री वी प्लस में सिक्स एक्स, ठीक है। ये आपके पास वैल्यू आएगी जब यहाँ पे आप मल्टीप्लाई कर दोगे। सबसे पहले इन दोनों ने ये जो पहली रो है इसने क्या किया, पहले यहाँ पे कॉलम को मल्टीप्लाई किया तो ये वैल्यू आई, फिर ये वाला जो रो है इसने सेकंड को किया तब ये आई, उसके बाद इसने इसको किया तो ये आई। इसी तरह ये पहले इसको करेगा, फिर इसको, फिर इसको, फिर ये वैल्यूज आएंगी और यहाँ पे तो यही रहेगा, है ना। अभी हम Miscellaneous कर रहे हैं, इंटू तो हमें आ ही गया होगा, है ना। तो ये कर सकते हो आप, बहुत ही ईजी है, सिर्फ इंटू ही तो करना है ना, फिर आगे तो इक्वेशंस बनी गई। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो Matrices हैं हमने यहाँ पे इक्वल का साइन सबसे पहले तो यहाँ इक्वल दिया, यानी कि हमने यहाँ पे बताया कि Matrices क्या है, इक्वल हैं, और अगर इनका ऑर्डर इक्वल हुआ यानी कि सेम हुआ तो क्या होंगे, ये Matrices इक्वल होंगे। इसका मतलब यानी कि कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ पे कितनी रो है, यहाँ पे टू रो है और यहाँ पे क्या है, तीन यहाँ पे कॉलम है, यानी कि टू इंटू में थ्री क्या इसका ऑर्डर है।
यहाँ पे भी आप देख सकते हो दो रो हैं और तीन क्या कॉलम है, यानी इसका भी ऑर्डर क्या है, टू इंटू में थ्री है। यहाँ पे ऑर्डर सेम है, इसका मतलब ये हुआ कि जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट है वो भी क्या होंगे, सेम होंगे, यानी कि इक्वल होंगे। तो हम यहाँ लिख देते हैं since matrices are equal therefore corresponding elements are also equal. आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे Matrices इक्वल हैं, इसलिए इनके जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हैं वो भी इक्वल होंगे। तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल कर देते हैं, फिर आपके पास यहाँ पे सिक्स इक्वेशंस बन जाएंगी, ठीक है। तो आपके पास पहली इक्वेशन बनेगी u प्लस में फोर डब्ल्यू, ये किसके इक्वल होगी, माइनस सेवन के, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन होगी। उसी तरह ये आपकी सेकंड इक्वेशन, ये थ्री इक्वेशन, ये फोर्थ इक्वेशन, ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ इक्वेशन। तो यहाँ लिख देती हूँ मैं, ये फर्स्ट इक्वेशन आ गई, सेकंड इक्वेशन आएगी टू you plus में five W is equals to minus eight, और उसके बाद ये आपकी थर्ड इक्वेशन यानी कि थ्री you plus में six W is equals to minus nine, ये आपकी थर्ड इक्वेशन आ गई। उसी तरह इनको इक्वल करोगे कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट से तो आपके पास तीन और इक्वेशन आ जाएंगी, यानी कि टोटल सिक्स इक्वेशंस आएंगी। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे पूरी जो तीन है वो भी इक्वेशंस लिख दी हैं, यानी कि अब आपके पास टोटल सिक्स इक्वेशंस आ चुकी हैं। अगर आप ध्यान से देखते हो जो पहली हमारे पास रो थी, जब आपने इनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल किया तब आपके पास ये जो तीन इक्वेशंस आई हैं, आप देख सकते हो these equations have U and W. आप देख सकते हो यहाँ पे जो वेरिएबल्स कह सकते हो आप, यहाँ पे जो भी आपने अल्फ़ाबेट यूज़ किए हैं यहाँ पे वो सिर्फ और सिर्फ यू और डब्ल्यू है, ठीक है। और यहाँ पे इसी तरह ये वाली जो इक्वेशंस है इनके अंदर सिर्फ और सिर्फ वी और एक्स है, तो यहाँ पे लिख देते हैं these equations have V and X, ठीक है। अब यहाँ से आपके पास ये जो तीन इक्वेशन है, यहाँ से आपके पास यू और डब्ल्यू की वैल्यू आएगी और इन तीनों से आपके पास वी और एक्स की वैल्यू आएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पे इनको सॉल्व करते हैं और हमारे पास कॉरस्पॉन्डिंग जो हमारे पास एलिमेंट्स हैं उनकी मदद से वैल्यूज फाइंड आउट करते हैं। किसकी वैल्यू फाइंड आउट करोगे, यू, डब्ल्यू, वी और एक्स की, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अब नेक्स्ट पेज पे हमारी जितनी भी छह इक्वेशंस थी वो यहाँ पे लिख दी हैं। अब यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे, ये जो तीन इक्वेशन है इनको सॉल्व करोगे तो यू और हमारे पास डब्ल्यू की वैल्यू आएगी, इनको सॉल्व करोगे तो वी और एक्स की आएगी। तो सबसे पहले इनका यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, यहाँ से लिखते हैं मैं solving equation number one, that is equation number one क्या है हमारे पास, u प्लस में four W is equals to minus seven. यहाँ पे मैंने इक्वेशन लिख दी है, ये इक्वेशन हम सॉल्व करने वाले हैं जो हमारी इक्वेशन नंबर वन है। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करने के लिए आपने जो टेंथ क्लास में अलजेब्रिक मेथड सीखे थे आप उनमें से कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि सब्सटीट्यूशन हो गया, हमारा एलिमिनेशन मेथड हो गया। एलिमिनेशन के अंदर आपको एक साथ मतलब एक समय पे पेयर यूज़ करना पड़ता है इक्वेशंस का, यानी कि एक टाइम पे एलिमिनेशन मेथड यूज़ करने के लिए आपको दो इक्वेशंस का यूज़ करना पड़ेगा। फिर आप इन तीनों में से कोई भी दो इक्वेशन का यूज़ करके उसको सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आप सब्सटीट्यूशन का यूज़ कर रहे हो तो कोई भी इनमें से एक इक्वेशन लो, उसको पूरे टर्म यानी कि एक वेरिएबल की टर्म में इसको लिख देते हैं। तो यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं सब्सटीट्यूशन मेथड, ठीक है। तो सब्सटीट्यूशन में यहाँ पे यू की वैल्यू निकाल लेते हैं।
तो यहाँ पे u की वैल्यू आएगी माइनस सेवन इस साइड है, इस साइड ये जाएगा यानी कि माइनस फोर डब्ल्यू। अब सब्सटीट्यूशन मेथड में हम करते क्या है कि ये जो आपने u की वैल्यू निकाली है, आपको क्या करना है, इक्वेशन नंबर सेकंड या थर्ड के अंदर इसको पुट कर देना है u की जगह। तो हम कर देते हैं सेकंड इक्वेशन के अंदर। तो मैं लिख देती हूँ put u is equals to minus seven minus four w in equation number second. Equation number second के अंदर हम पुट करेंगे। इक्वेशन नंबर सेकंड है टू यू प्लस में five w is equals to minus eight. अब ये जो u है इसकी जगह आपको ये पुट करना है, तो ये हो जाएगा टू इंटू में माइनस सेवन माइनस में फोर डब्ल्यू प्लस में five w is equals to minus eight. ठीक है, यहाँ पे मैं लिखती हूँ, ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन और ये हो जाएगा आपके पास माइनस में एट डब्ल्यू प्लस में five w is equals to minus eight. अब जो माइनस हो रहा है उसको इस साइड भेज देंगे, फाइव डब्ल्यू माइनस में एट डब्ल्यू हो जाएगा आपके पास माइनस थ्री डब्ल्यू और इस साइड ये हो जाएगा एट प्लस में फोर, माइनस एट प्लस में फोर, यानी कि आपके पास यहाँ पे जो वैल्यू आएगी देखो कितनी आएगी, यहाँ पे फोर्टीन है, फोर्टीन है, तो यहाँ पे मैंने फोर क्यों लिखा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टू इंटू में सेवन मैंने यहाँ फोर लिख रखा है, तो यहाँ फोर्टीन कर देना है, गलती से लिख दिया था। माइनस फोर्टीन जब हमारा आर एच एस साइड जाएगा तो ये प्लस में फोर्टीन बन जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा minus three w is equals to fourteen minus में एट हो जाता है सिक्स, यानी कि डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आएगी, सिक्स डिवाइड में थ्री आएगी, माइनस थ्री, ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आपके पास w की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस टू आएगी। तो आपके पास w की वैल्यू जो माइनस टू आ गई है। अब आपको क्या करना है, आपने ये जो टर्म में लिखा था, ये जो u की वैल्यू लिखी थी, यानी कि इक्वेशन नंबर वन के अंदर अब आपको w की जगह ये वैल्यू पुट करनी है ताकि आपके पास u की वैल्यू आ जाए। तो कर देते हैं, लिख देते हैं put w is equals to minus two in u is equals to minus seven minus में फोर डब्ल्यू। तो यहाँ से u की वैल्यू आएगी माइनस सेवन माइनस में फोर इंटू में माइनस टू, यानी कि ये आएगा माइनस सेवन, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस में और ये एट, यानी कि आपके पास वैल्यू आएगी one. Therefore u is equals to one, इसलिए आपके पास u की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। ठीक है, अब आपके पास क्या आ गया, ये देखो पहली जो तीन इक्वेशन थी इनका यूज करने के बाद आपके पास u और w की वैल्यू आ चुकी है। अब आपको क्या करना है, फोर्थ फिफ्थ और सिक्स्थ इक्वेशन में से कोई भी इक्वेशन चूज करनी है, उसको सब्सटीट्यूट करेंगे दूसरी इक्वेशन के अंदर और यहाँ से v और x की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो करते हैं, तो उसके लिए यहाँ लिख देते हैं सॉल्विंग। अब यहाँ पे फोर्थ इक्वेशन सॉल्व करते हैं, तो फोर्थ इक्वेशन क्या है अपनी, ये है v प्लस में four x is equals to two. ठीक है, अब यहाँ पे सब्सटीट्यूशन यूज करोगे तो v की टर्म में लिख लेते हैं, तो यहाँ पे टू है, ये फोर एक्स उस साइड जाएगा तो माइनस फोर एक्स। अब ये जो v की वैल्यू है इसको फिफ्थ या सिक्स्थ इक्वेशन के अंदर पुट कर देते हैं, फिफ्थ के अंदर कर देते हैं, तो यहाँ मैं लिख देती हूँ put v is equals to two minus four x in equation number five. Equation number five के अंदर हम पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर फाइव है टू वी प्लस में five x is equals to four. अब यहाँ पे जो v है इसकी जगह आपको ये पुट करना है, तो ये हो जाएगा टू इंटू में, ये लिखोगे टू माइनस में फोर एक्स प्लस में five x is equals to four, तो ये हो जाएगा फोर माइनस में एट एक्स प्लस में five x is equals to four, ये आपके पास वैल्यू आएगी, इसको सॉल्व करते हैं। अब ये जो फोर है इसको इस साइड भेज दो और ये हो जाएगा फाइव एक्स माइनस में एट एक्स यानी कि माइनस में three x is equals to ये हो जाएगा फोर और ये फोर उस साइड जाएगा तो माइनस फोर यानी कि minus three x is equals to zero. अब ये जो माइनस थ्री इस साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा यानी x is equals to zero divide में माइनस थ्री यानी कि जीरो, मतलब x की जो वैल्यू है वो आपके पास जीरो आ चुकी है। अब ये जो x की वैल्यू जीरो आई है आपको क्या करना है, इसको इक्वेशन नंबर फोर के अंदर ये जो आपने इस तरीके से लिखी है इसके अंदर पुट कर देना है। तो यहाँ लिख देते हैं put x is equals to zero in v is equals to two minus में फोर एक्स, तो आपके पास v की वैल्यू आएगी टू माइनस में फोर इंटू जीरो यानी आपके पास v की वैल्यू आएगी टू माइनस जीरो यानी कि टू, इसलिए आपके पास v की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं हेंस x है u, w, v और x, ठीक है। हमने ये माना था। अब ये जो वैल्यूज आई हैं इनको पुट कर देते हैं। तो u की जगह आपको क्या लिखना है, वन लिखना है, w की वैल्यू आई है माइनस टू और v की वैल्यू आपके पास टू आई है और x की वैल्यू आपके पास जीरो आई है। तो ये क्या आपका रिक्वायर्ड मैट्रिक्स x है, ठीक है। तो ये आपने क्वेश्चन नंबर इलेवन सॉल्व कर दिया है। अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर अब मैंने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लिख दिया है। If A and B are square matrices of the same order, अब यहाँ पे गिवन है अगर ए और बी अलग अलग दो मैट्रिसेस हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स है यानी कि जितनी रोज होंगी उतनी क्या होंगे, कॉलम होंगे। इस तरीके से है ये स्क्वायर मैट्रिक्स की इनका ऑर्डर क्या है, सेम है। और ए इंटू में बी करोगे तो किसके इक्वल आएगा, बी इंटू में ए आएगा, ये आपको प्रोवाइडेड है, गिवन है। देन प्रूफ बाय इंडक्शन, आपको यहाँ पे प्रोवाइडेड है क्वेश्चन के अंदर कि आपको मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज करना है। दैट ए इंटू में बी की power n is equals to B की पावर एन इंटू में ए। आपको गिवन क्या है कि ये दोनों क्या है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, ऑर्डर सेम है और आपको गिवन है ए बी इंटू में यहाँ पे करोगे तो is equals to B A आएगा। और आपको प्रूव करना है मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज करके कि जब ये दोनों इक्वल हैं उस समय ये भी इक्वल होंगे। और इनको प्रूव करने के बाद further prove that A into में बी की whole power n is equals to A की पावर एन इंटू में बी की power n for all n belong to capital N. इसको प्रूव करने के बाद आपको एक और क्या प्रूव करना है कि जब ये प्रूव हो जाएगा इसके बाद आपको प्रूव करना है कि जब ए इंटू में बी करते हो इसकी पावर जो होल एन होती है वो इसके इक्वल आती है और किसके लिए इक्वल है जो आपको एन दिखाई दे रहा है यहाँ पे बिलोंग करेगा कैपिटल एन यानी कि नेचुरल नंबर के सेट को, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं, इंडक्शन यूज करना है, काफी ज्यादा सिंपल है। तो सबसे पहले हम प्रूव करेंगे ये, उसके बाद ये करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ लिख लेते हैं फर्स्ट वी विल प्रूव, यहाँ पे सबसे पहले हम प्रूव करने वाले हैं ए इंटू में बी की power n is equals to B की पावर एन इंटू में ए, ये आप प्रूव करने वाले हो। और यहाँ पे हम यूज करने वाले हैं मैथमेटिकल इंडक्शन, उसको भी यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। We will prove the result by mathematical इंडक्शन की जो हम रिजल्ट प्रूफ करने वाले हैं, ये जो हमें प्रूफ करना है वो हम यूज़ करने वाले हैं, किसका यूज़ करके प्रूफ करेंगे, मैथमेटिकल इंडक्शन का। ये ई है और ये एम है, ये अजीब सा ही हो गया, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको स्टेप वाइज बताती हूँ। तो स्टेप नंबर वन के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पी एन के इक्वल ये मानेंगे। तो यहाँ लिख देते हैं स्टेप नंबर वन के अंदर P N such that if A B is equals to B, ये आपको प्रोवाइडेड है, ये आपको प्रोवाइडेड रहेगा। देन आपको क्या प्रूफ करना है, ए इंटू में बी की power N is equals to B की पावर एन इंटू में ए, ये आपको प्रूफ करना है यहाँ पे। और यहाँ पे यहाँ पे आपने एन क्यों माना है, यहाँ पे आपने एन इसलिए माना है क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एन ही प्रोवाइडेड है। अगर यहाँ पे एन की जगह के होता तो यहाँ पे आप पी ऑफ के लिखते, अगर एस होता तो पी ऑफ एस लिखते, ठीक है। तो यहाँ पे आपने स्टेप नंबर वन कंप्लीट कर दिया। अब स्टेप नंबर सेकंड के अंदर हम क्या करेंगे, इसको प्रूफ करेंगे for N is equals to one के लिए। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ स्टेप नंबर सेकेंड। तो यहाँ पे लिखेंगे proof for n is equals to one. अगर एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ गए तो आपने प्रूफ कर दिया है। तो ये हमारा क्या है, एल एच एस है और ये हमारा आर एच एस है। तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे for n is equals to one. L H S देखेंगे तो एल एच एस क्या है हमारा, ए इंटू में बी की पावर एन है, यानी कि ए इंटू में बी की पावर वन हो जाएगा, जो हो जाएगा ए इंटू में बी, ये आपका एल एच एस आया। अब आर एच एस लिखते हैं, आर एच एस ये है हमारा बी की पावर एन इंटू में ए, तो ये क्या हो जाएगा बी की पावर वन इंटू में ए यानी कि बी ए। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो एल एच एस है वो ए बी के इक्वल है और जो आर एच एस है वो बी ए के इक्वल है। यानी कि अगर आप L H S is equals to R H S करते हो तो क्या है आपके पास, ए इंटू में B is equals to B into में ए, और ये आपको ऑलरेडी गिवन है। इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ, सो एल एच एस क्या है हमारे आर एच एस के इक्वल है, तो यहाँ लिख देंगे therefore P of N is true for n is equals to one. इसलिए हमारा जो पी ऑफ एन है वो क्या है, ट्रू है, जब एन की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। एल एच एस और आर एच एस उस समय क्या आएंगे, इक्वल आएंगे। अब स्टेप नंबर थ्री देखते हैं, यहाँ पे लिखती हूँ मैं स्टेप नंबर थ्री। अब स्टेप नंबर थ्री के अंदर आपको क्या करना है, अज्यूम करना है कि पी ऑफ के क्या है, ट्रू है, और उसके बाद उसका यूज करके आपको प्रूव करना है कि P of K plus one क्या है, ट्रू है। तो यहाँ लिखते हैं assume P of K to be true and then prove P of K plus one is true. तो यहाँ पे अज्यूम करेंगे सबसे पहले, तो यहाँ लिख लेते हैं let us assume P of K is true. तो सबसे पहले आपने अज्यूम कर लिया है कि पी ऑफ के क्या है, ट्रू है। अब जब आप इसको अज्यूम कर लोगे तो सबसे पहले आपने जैसे स्टेप नंबर वन के अंदर पी ऑफ एन के सच डेट करके जो सेंटेंस लिखा था, जो आपने स्टेटमेंट लिखी थी, वो आपको पी ऑफ के के इक्वल लिखनी पड़ेगी क्योंकि आपने पी ऑफ के को अज्यूम कर लिया है क्या है, वो ट्रू है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं P of K such that, इसके अंदर आपको करना क्या है, जहां जहां पर एन था उसकी जगह आपकी बार के लिखना है। तो ये हो जाएगा if A B is equals to B A then A into में बी की power K is equals to B की पावर के इंटू में ए, ठीक है। ये आपके पास वैल्यू आ जाएगी, इसको इक्वेशन नंबर वन का दे दो नाम। अब आपको क्या करना है, now we will prove that P of K plus one is true. तो यहाँ पे लिख देते हैं we will या फिर यहाँ लिख दो now we will prove that P of k plus one is true. अब हम प्रूव करेंगे कि जो हमारा P of k plus one क्या है वो ट्रू है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यही स्टेटमेंट फिर से लिखनी है, बस जहाँ जहाँ पर k है उसकी जगह आपको k plus one लिखना है। तो ये हो जाएगा P of k plus one such that if A B is equals to B A then A into में b यहाँ पे k प्लस वन हो जाएगा k की जगह, और यहाँ पे आ जाएगा b की पावर k प्लस में वन, क्योंकि k की जगह हमने क्या लिख दिया अब की बार k प्लस वन और इंटू में a आ जाएगा। अब आपको ये प्रूफ करना है यहाँ पे कि p of k plus one के लिए एल एच एस और आर एच एस हमारे इक्वल आएंगे, तो हम नेक्स्ट पेज पे प्रूफ करते हैं। तो सबसे पहले वहाँ पे एल एच एस को लेंगे, तो लिख लेती हूँ मैं नेक्स्ट पेज पे। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ये आपको प्रूफ करना है। अब यहाँ पे हम एल एच एस ले रहे हैं, यानी कि ये हमारा एल एच एस है, तो ये हो जाएगा ए इंटू में बी की पावर के प्लस में वन। अब ये जो आपके पास आई है वैल्यू, इसको आप कैसे लिख सकते हो, ए इंटू में अब ये जो बी की पावर के प्लस में वन है, आप क्या कर सकते हो, बी को कर सकते हो सेपरेट। इस तरीके से आप बी को लिख सकते हो, क्योंकि जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाएंगे। यहाँ पे पावर कितनी है, वन है, तो बी क्या है यहाँ पे बेस है, जब ऐड करोगे पावर को तो बी की पावर के प्लस वन हो जाएगी। तो यानी कि हमने बी की पावर के प्लस वन को इस तरीके से लिख दिया है, ठीक है। अब जो आपकी इक्वेशन नंबर वन थी, आपने जो इक्वेशन नंबर वन मानी थी वो क्या थी कि ए इंटू में बी की power k is equals to B की पावर के इंटू में ए। ये क्या थी आपकी इक्वेशन नंबर वन थी। अगर आप इसका यूज़ करते हो तो आप यहाँ पे देखोगे कि जो आपके पास ए इंटू में बी की पावर के है, अगर आप इसको देखते हो तो आप इसकी जगह ये लिख सकते हो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसकी जगह ये लिख देंगे, तो यहाँ पे लिख देते हैं आपके पास ये वैल्यू हो जाएगी b की पावर के इंटू में ए। आपने क्या किया, ए इंटू में b की पावर के की जगह ये लिख दिया, तो हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब आपने ये जो वैल्यू लिखी है, आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे b की पावर के को बाहर कर दो, क्योंकि आपस में तीनों इंटू हो रहे हो, और यहाँ पे क्या बचेगा, ए इंटू में बी बचेगा, ये बचेगा। अब आपको यहाँ पे गिवन क्या है क्वेश्चन के अंदर कि अगर ए इंटू में बी है तो ये बी इंटू में ए के क्या है, इक्वल है, ये आपको क्या है यहाँ पे गिवन है। तो आपको क्या करना है, यहाँ बी की पावर के है, अब ए बी की जगह आप बी ए लिख सकते हो, तो यहाँ बी ए लिख देते हैं। अब ये तीन इंटू हो रहे हैं आपस में, यानी कि आप इसको लिख सकते हो बी की पावर के इंटू में बी इंटू में ए। अगर आप इन दोनों को देखते हो तो यहाँ पे बेस क्या है, सेम है, तो ये क्या हो जाएगा, बी की पावर पावर ऐड हो जाएंगे क्योंकि बेस क्या है, सेम है, तो यहाँ के है, यहाँ पावर वन है, यानी कि बी की पावर के प्लस वन और इंटू में ए। अब ये जो आपके पास वैल्यू आ चुकी है ये हमारे आर एच एस यानी कि राइट हैंड साइड के इक्वल है, तो यहाँ लिख देते हैं। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने कि hence P of k plus one is true and यहाँ पे दोनों एक साथ ही लिख दे and P of k is also true for all n belongs to natural number, ठीक है। अभी आपने लिख दिया है तो यहाँ पे लिख देते हैं hence if A B is equals to B A, ये आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड था, देन उस समय क्या होगा, अगर ए इंटू में बी की पावर एन करते हो तो ये बी की पावर एन इंटू में ए के इक्वल होगा, जहाँ पे एन बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर को, ठीक है। ये तो आपका पहला पार्ट हो गया। अब नेक्स्ट पार्ट के अंदर आपको क्या प्रूफ करना था कि अब आप नेक्स्ट पार्ट के अंदर आपको जो प्रूफ करना है वो मैं नीचे ही लिख देती हूँ सीधा। अब आपको प्रूफ करना है now we will Prove that if A B is equals to B, अब की बार हम प्रूव करेंगे, अगर ये हमें प्रोवाइडेड है तब हमें क्या प्रूव करना है कि ए इंटू में बी की whole power is equals to A की पावर एन इंटू में बी की पावर एन होगा, जब यहाँ पे क्या होगा, for all n belongs to natural number. अब की बार आपको ये प्रूफ करना है, ठीक है, वो अब की बार आपको मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज करना है और आपको ये प्रोवाइडेड है, अब की बार आपको प्रूव करना है कि ए इंटू में बी की whole power n is equals to A की पावर एन इंटू में बी की पावर एन, जहाँ पे एन बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर को, ठीक है। तो यहाँ पे भी मेंशन कर देते हैं, we will prove the result by using mathematical induction. इसको भी हम सॉल्व करने वाले हैं मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज़ करके। इसमें भी तीन स्टेप रहेंगे, तो स्टेप नंबर वन हमारा वही रहेगा, पी एन के इक्वल हम मानेंगे। तो स्टेप नंबर वन क्या है, लेट पी ऑफ एन हम क्या मानेंगे, such that if A B is equals to B A, then आपको अब की बार क्या प्रूव करना है, ए इंटू में बी की whole power n is equals to A की पावर एन इंटू में बी की पावर एन। जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो है स्टेप नंबर सेकंड। अब स्टेप नंबर सेकंड क्या है, proof for n is equals to one. अब हम एन की वैल्यू यहाँ पे वन पुट करेंगे, एल एच एस और आर एच एस साइड। तो सबसे पहले एल एच एस लिख लेते हैं। तो आपका एल एच एस क्या है, ए इंटू में बी की पावर एन है, यानी ये हो जाएगा ए इंटू में बी की पावर वन, ये क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, है ना। अब इसी तरह जब आर एच एस लोगे तो आर एच एस क्या है, ए की पावर एन इंटू में बी की पावर एन, यानी ए की पावर वन इंटू में बी की पावर एन, यानी कि वन। तो ये क्या हो जाएगा, ए इंटू में बी। अब आप यहाँ देख सकते हो कि since L H S is equals to R H S, आप देख सकते हो एल एच एस और आर एच एस इक्वल हैं, therefore P of n is true for n is equals to one. N is equals to one की वैल्यू के लिए हमारा एल एच एस और आर एच एस इक्वल है, इसका मतलब पी ऑफ एन क्या है, ट्रू है n is equals to one के लिए। अब स्टेप नंबर थ्री के अंदर हम क्या करेंगे, अज्यूम करेंगे पी ऑफ के ट्रू है, उसके बाद पी ऑफ के प्लस वन को ट्रू प्रूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पे मैंने नेक्स्ट पेज पे स्टेप नंबर थ्री लिख दिया है, assume P of k is true and prove P of k plus one is true. आपको अज्यूम करना है पी ऑफ के क्या ट्रू है, उसके बाद हम पी ऑफ के प्लस वन को ट्रू प्रूव करेंगे। तो यहाँ पे हमने अज्यूम कर लिया कि पी ऑफ के क्या ट्रू है, उसके बाद हमने पी ऑफ के करके यहाँ पे लिख दिया है कि if A B is equals to B A, अगर हमारा A B is equals to B A यहाँ पे हमें गिवन है, देन ए इंटू में बी की whole power k is equals to A की पावर के इंटू में बी की पावर के, इसको हमने सेकंड इक्वेशन का नाम दे दिया जो हमने पी ऑफ के सच डैट करके मानी थी, ठीक है। Now we will prove that, अब हमें प्रूव करना है कि P of k plus one क्या है, ट्रू है। तो हमने यहाँ मान लिया कि P of k plus one such that अगर हमें गिवन है कि ए इंटू में B is equals to B into में ए है, तब आपको प्रूव करना है कि ए इंटू में बी की whole power k plus one is equals to A की पावर के प्लस वन इंटू में बी की पावर के प्लस वन है, यानी कि अगर आपका एल एच एस और आपका आर एच एस इक्वल आ जाता है तब आपका प्रूफ हो जाएगा कि आपने यहाँ पे प्रूफ कर लिया कि पी ऑफ के भी ट्रू है और साथ ही में P of k plus one भी ट्रू है, वो भी हर एक एक एन के लिए, एन की वैल्यू के लिए जो नेचुरल नंबर को बिलोंग करेगी, यानी कि यहाँ पे सबसेट रहेगी वो नेचुरल नंबर का, ठीक है। तो यहाँ पे आपने अज्यूम कर लिया। अब यहाँ पे हम एल एच एस लेते हैं, तो यहाँ लिख देते हैं taking L H S. अब आपका एल एच एस क्या है, ए इंटू में बी की होल पावर कितनी है, के प्लस में वन है, ठीक है। पे अब मैंने एल एच एस लिख दिया है, टेकिंग एल एच एस, ये हमारा एल एच एस है, आप देख सकते हो। आपको प्रूफ करना ही आपकी आर एच एस के इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि इसको हम कर सकते हैं, इसके टुकड़े बांट सकते हैं। कैसे बांट सकते हो, इसका मतलब क्या हुआ, देखो ए इंटू में बी की होल पावर के इंटू में ए बी हुआ। क्यों हुआ, हमने क्या कर दिया यहाँ पे बेस को अलग कर दिया, क्योंकि जब बेस सेम होता है तब पावर ऐड होती है। तो ये आप देख सकते हो कि ए इंटू में बी यहाँ पे भी है, ए इंटू में बी यहाँ पे भी है, यानी कि अगर आप देखते हो तो जो दो पावर है इनके बेस क्या है, सेम है, यानी कि ए इंटू में बी की होल पावर के प्लस वन को हमने इस तरीके से टुकड़े करके लिख दिया है, क्योंकि जब आप इनको ऐड करोगे इनकी पावर को तो के प्लस में वन होके ऐड यही बन जाएगा, ठीक है। अब जो आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड है, इसके अंदर आपने ए इंटू में बी की होल पावर के की वैल्यू लिखी है पी ऑफ के के सच डेट इक्वल मान के, और आपने इसकी वैल्यू लिखी है ए की पावर के इंटू में बी की पावर के। तो ये जो है आप इसकी जगह ये लिख सकते हैं, तो इसकी जगह हम ये लिख देते हैं, ये हो जाएगा ए की पावर के इंटू में बी की पावर के इंटू में यहाँ पे बच गया ए इंटू में बी, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या गिवन है, आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है कि जो ए बी है वो किसके इक्वल है, वो बी इंटू में ए के इक्वल है। तो ये जो ए बी आप इसकी जगह बी ए लिख सकते हो। तब आपके पास ये देखो ए की पावर के है और यहाँ पे क्या है इंटू में ये ए भी यहाँ पे रहने दो, यहाँ पे क्या है इंटू में बी की पावर के है, ए बी की जगह हम बी ए लिख देते हैं। अब ये आपके पास जो वैल्यू आई है इसको आप लिख सकते हो ए की पावर के है यहाँ पे इंटू में यहाँ पे ए लिख लेते हैं और यहाँ पे इंटू में क्या है बी की पावर के इंटू में बी है, है ये आपके पास। अब आप देख सकते हो इन दोनों जो पावर है यहाँ पे पावर वन है और यहाँ पे पावर वन है, तो ये जो के और वन की पावर है इनके यहाँ पे बेस सेम है और इनके यहाँ पे बेस सेम है, तो यहाँ पे ए हो जाएगा और पावर ऐड हो जाएगी यानी कि के प्लस वन। उसी तरह इंटू में यहाँ पे बी यहाँ पे क्या है बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगी यानी के प्लस में वन, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जगह हमारे पास ये वैल्यू आ चुकी है। अब ये जो वैल्यू आई है ये किसके इक्वल है, ये आपकी आर एच एस के इक्वल है। इसका मतलब क्या हुआ, P of K plus one क्या ट्रू है, तो यहाँ लिख देते हैं since L H S is equals to R H S, therefore P of K plus one is true, ठीक है। इसलिए आपने लिख दिया कि therefore P of K plus one क्या ट्रू है, तो यहाँ लिख देते हैं hence by mathematical induction P of n is true for all n belongs to capital N, ठीक है। इसलिए आपने लिख दिया कि हेंस बाय मैथमेटिकल इंडक्शन हमने प्रूव कर दिया कि P of n क्या ट्रू है हर एक एक उस n के लिए जो बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर को। और साथ में ये भी मेंशन कर दो देयरफॉर if अगर आपको प्रोवाइडेड है A B is equals to B A है, then A into में बी की पावर एन करोगे तो किसके इक्वल आएगा, ए की पावर एन के लिए इंटू में बी की पावर एन के लिए for n belongs to capital N यानी कि नेचुरल नंबर। अब चाहे इस एन की जगह के प्लस वन हो या फिर के हो, यानी कि एन की जगह कुछ भी हो सकता है, हमेशा कंडीशन क्या रहेगी, ये रहेगी जिस समय A B is equals to B A provided होगा और एन की रेंज क्या होगी, नेचुरल नंबर होगी, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो सॉल्व हो चुका है। अब हम अपना क्वेश्चन नंबर थर्टीन सॉल्व करते हैं।
यहाँ पे आपके क्वेश्चन ट्वेल्व तक सारे सॉल्विंग पार्ट खत्म हो चुका है। अब आपके टिक द करेक्ट आंसर यानी कि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो बचे हुए हैं। तो इसका क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। तो सबसे पहले इससे पहले जो क्वेश्चन लिखा है वो पढ़ लेते हैं। Choose the correct answer in the following questions. जो नीचे क्वेश्चंस प्रोवाइडेड है उनके अंदर आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, if A is equals to एक मैट्रिक्स गिवन है जिसके एलिमेंट्स है alpha beta gamma minus alpha is such that यहाँ पे इस तरीके से गिवन है कि ए स्क्वायर यानी कि मैट्रिक्स का स्क्वायर करते हो तब आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल आता है। उस समय इनमें से कौन सी इक्वेशन सही बनेगी ये आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। तो ये आप तो पीछे से भी देख सकते हो क्योंकि ये क्या है आपकी बुक के अंदर ऑलरेडी प्रोवाइडेड रहते हैं आंसर, लेकिन आपको समझना जरूरी है कि ये किस तरीके से आया है, ठीक है, वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका आंसर देखते हैं। यहाँ पे आपको प्रोवाइडेड है कि ए की वैल्यू क्या गिवन है, अल्फा बीटा गामा और माइनस अल्फा, ठीक है। और यहाँ पे आपको साथ में क्या गिवन है कि A square is equals to identity matrix है, बस इसका यूज करना है आपको, सब कुछ प्रोवाइडेड रहता है क्वेश्चन के अंदर। तो ए स्क्वायर करेंगे यानी कि ए इंटू में ए, तो alpha beta gamma minus alpha into में alpha beta gamma minus alpha, ये ए स्क्वायर हो जाएगा is equals to identity matrix यानी कि वन जीरो जीरो वन, क्योंकि यहाँ पे भी क्या है टू इंटू टू ऑर्डर है, तो यहाँ पे भी टू इंटू टू ऑर्डर होगा। अब इनको कर देना है मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा अल्फा स्क्वायर प्लस में बीटा इंटू में गामा, ये हो जाएगा अल्फा बीटा माइनस में अल्फा बीटा, ये हो जाएगा गामा अल्फा और ये हो जाएगा माइनस अल्फा गामा और ये हो जाएगा बीटा गामा और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस में alpha square is equals to one zero zero one. अब ये क्या हो गए कैंसिल, देख सकते हो आप ये कैंसिल हो गया। अब आपके पास जो बचा वो यहाँ लिख देते हैं। आपके पास बचा अल्फा स्क्वायर प्लस में बीटा इंटू में गामा, यहाँ जीरो, यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे बीटा इंटू में गामा प्लस में alpha square is equals to one zero zero one. तो अब यहाँ पे ये वैल्यू आ गई। अब आपको पता है कि ये दोनों साइड देख सकते हो टू इंटू में टू ऑर्डर है और यहाँ पे इक्वल मैट्रिसेस है यानी कि कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल होंगे। तो इन दोनों में से किसी को भी इसके इक्वल कर दो वन के, तो यहाँ पे इसको कर देते हैं, ये हो जाएगा अल्फा स्क्वायर प्लस में बीटा इंटू में gamma is equals to one. अब आपको करना क्या है कि इनको अगर इस साइड ले जाओगे दोनों को तो ये हो जाएगा वन माइनस में अल्फा स्क्वायर माइनस में बीटा इंटू में gamma is equals to zero और ये आपका ऑप्शन नंबर क्या है, सी है, ठीक है। अगर आप वन को इस साइड लेके आते हो तो ये माइनस वन हो जाएगा और इस तरीके का आपको प्रोवाइडेड नहीं ऑप्शन, इसलिए हमने क्या किया इन दोनों को इस साइड लेके गए, तभी आपका जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या आएगा, करेक्ट ऑप्शन आएगा और यही सेम आंसर आएगा जब आप इसको वन के इक्वल करोगे तो वो आप करके देख सकते हो, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं सॉल्व। तो ये है हमारा question number fourteen. Question number fourteen है, if the matrix A is both symmetric and skew symmetric, यहाँ पे गिवन है आपको, गिवन है कि ये जो ए मैट्रिक्स है ये सिमेट्रिक भी है और ये स्क्यू सिमेट्रिक भी है। देन आपको पता ना इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो ऑप्शन गिवन है ए क्या होगा, डायगोनल मैट्रिक्स होगा, एक जीरो मैट्रिक्स होगा, एक स्क्वायर मैट्रिक्स होगा, नन ऑफ दीज। तो इसका ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट है। यानी कि जब कंडीशन होती है कि जो ए है वो सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक दोनों है, उस समय ए क्या होता है, एक जीरो मैट्रिक्स होता है। तो इसका आंसर बता देती हूँ किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। यहाँ पे आपको प्रोवाइडेड है ए क्या है हमारा, ए हमारा स्क्यू एंड सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ये जो मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, इसका मतलब है कि ए क्या है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है। ये ध्यान से समझ लेना, ये मत समझना ये क्या लिख दिया है, ये आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड है। ए क्या है हमारा बहुत symmetric and skew symmetric matrix है, तो हमने पढ़ा था अगर ए जो हमारे पास मैट्रिक्स है, अगर वो आपका सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, यानी कि जब आप इसका ट्रांसपोज करोगे तब ये क्या आएगा, पॉजिटिव ए आएगा, तो ये इक्वेशन नंबर वन हो गई। और अगर ए आपका स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तब जब ए ट्रांसपोज करोगे तो माइनस ऑफ ए आएगा, ये आपकी सेकंड इक्वेशन हो गई। अब ये जो ए है ये इसके इक्वल है, ए जो हमारा माइनस ऑफ ए है ये इसके इक्वल है, ठीक है, यानी कि ए ट्रांसपोज के इक्वल ये दोनों है, तो ये आपस में भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ लिख देते हैं from equation number one and equation number second से हमें पता चलता है कि ए ट्रांसपोज के इक्वल ए भी है और ए ट्रांसपोज के इक्वल माइनस ए है, यानी कि A is equals to minus A हुआ, माइनस ए को ले जाओ एल एच एस साइड, तो ये हो जाएगा ए प्लस में A is equals to zero, तो ये हो जाएगा two A is equals to zero, यानी कि A is equals to zero divide में टू, यानी कि A is equals to zero. अब यहाँ पे आप देख सकते हो ए की वैल्यू क्या आई, जीरो आई, और ए क्या हमारा एक मैट्रिक्स है, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो जीरो है ये डिनोट करेगा जीरो मैट्रिक्स को, इसका मतलब ये हुआ कि ए क्या एक जीरो मैट्रिक्स है, यानी कि अपना ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट है, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख, अब यहाँ पे मैंने हमारा लास्ट क्वेश्चन लिख दिया है, question number fifteen. If A is a square matrix, यहाँ पे प्रोवाइडेड है जो ए है वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, यानी कि जितनी रो होंगी उतने ही कॉलम होंगे, सच डैट इस तरीके से कि ए स्क्वायर की वैल्यू ए आती है। देन आपको यहाँ पे फाइंड करना है आई यानी कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स प्लस में ए, यानी कि गिवन मैट्रिक्स ए जो एक स्क्वायर मैट्रिक्स है इसके होल क्यूब दे रखा है, माइनस में सेवन इंटू में ए इज इक्वल टू, आपको बताना है कि इसकी वैल्यू किसके इक्वल आएगी, क्या ये ए के इक्वल आएगी, क्या ये आई माइनस में ए के इक्वल आएगी, क्या एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, या फिर थ्री इंटू में ए आएगा। तो जो इसका ऑप्शन नंबर सी है वो आपका करेक्ट आंसर है। इसका आंसर देखते हैं, मैं बता देती हूँ कैसे आएगा। देखो यहाँ पे आपको प्रोवाइडेड है A square is equal to A है, आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है आई प्लस में ए का होल क्यूब माइनस में सेवन ए, ठीक है। अब आइडेंटिटी होती है ए प्लस में बी का होल क्यूब, तो यहाँ पे ये जो मैंने आइडेंटिटी लिख दी है, कैमरा थोड़ा हैंग होने लग गया है, कोई बात नहीं, मैं कोशिश करूँगी कि वो हैंग ना हो, देखते हैं बाद में एडिटिंग करते समय क्या होता है। अच्छा जो भी हो, अब यहाँ पे ए प्लस बी की होल क्यूब, यहाँ पे ये वैल्यू होती है, आइडेंटिटी होती है, है ना। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे ए की जगह आइडेंटिटी मैट्रिक्स है और बी की जगह ए है, ठीक है। इसकी वैल्यू ऐसे करके लिख देते हैं, तो ए का क्यूब है यानी कि आई क्यूब प्लस में बी क्यूब यानी कि ए का क्यूब प्लस में थ्री इंटू में ए स्क्वायर यानी कि आई का स्क्वायर इंटू में बी यानी कि इंटू में ए प्लस में थ्री इंटू में ए है यानी कि इंटू में आई है और इंटू में बी स्क्वायर यानी कि इंटू में ए का स्क्वायर और माइनस में क्या है सेवन ए है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको क्वेश्चन के अंदर प्रोवाइडेड है कि ए स्क्वायर की जगह आप ए लिख सकते हो, तो जहाँ जहाँ पे ए स्क्वायर है उसकी जगह आपको ए लिख देना है। तो आई का क्यूब करोगे तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, प्लस में जो ए क्यूब है इसको लिख सकते हो ए स्क्वायर इंटू में ए प्लस में थ्री इंटू में आई स्क्वायर करोगे तो आई आएगा और इंटू में क्या है ए है, प्लस में थ्री इंटू में आई है। और।